असलाम आलेकुम and welcome back to my channel again well हम चले गए थे last weekend अलवतपा Salt Lakes जो located है अभुदवी अलेन रोड में तो ये one of the tourist spot है जहां लोग अकसर जाया करते हैं most of them और थोड़ा अवे है city से और ये एकदम ड्यून्स के बीचों बीच लोकेटेड है माशाला से एक tourist spot है जहां लोग जाते हैं तो ये देख सकते हैं आप ड्यून्स तो we almost reaching to the place and here we are as you can see तो हम almost पहुंच गए थे और आप ये देख सकते हैं नजारा the salt lake का ये एकदम माशाला से जो पानी जो है न सूखे एकदम इसने नमक की शकल ले लिया था you can see it yourself मेरे बैगरांड में आप देख सकते हैं के सारा पानी जो सुखा हुआ है न तो salt glacis में बन गया है look at this so it's a nice place for family and friends जा सकते हैं to explore to see the place हमें बहुत मजा आया वैसे कुछ खास तो है नहीं बट आपको एक एक्सपीरियंस मिल जाएगा के लाकिनो पानी में पानी की शकल नमक ने ले थी तो अच्छा लगता है just to have that experience going on top of the dunes so हमने dunes को explore किया वहां से देख सकते हैं क्या आप यखिन करेंगे के dunes के बीचो बीच एक लेक भी होता है seat yourself बस हम उपर चले गए थे थोड़ी देर बैट गए थे because we wanted to watch the sunset so believe me sunset was amazing फिर हम वापस नीचे आ गए और इस खारे पानी का हमने लुद फुटाया थोड़ा पैर दाले अपने और मजे ले रहे थे mashallah बच्चे और हम and it was a great experience और हाँ जरूरी बात आप अपना sunscreen लेना ना भोले और साथ में अपने slip-ons भी ले ले लें it's better because काफी धूप होती हो और नमक की कंकरियां होती है because पैर नीचे हम नहीं रख सकते इसलिए तो हमने बस explore किया और हम वापस चले गए थे on a way back थोड़ा घर गए फ्रेश हो गए और हम चले गए थे बिकनेर वाला for our early dinner तो बस हमने कुछ हवी नहीं खाया थोड़ा सा चाट ले लिया लिक पानी पूरी भेल पूरी और चाइनी स्प्लैटर लिया हमने और थोड़ी कुछ साथ में मिठाईयां बस हम अपना डिनर कर लिये और अच्छा लगा इस्पेशली दक राच कचोरी वस अमेजिए अंगूर रबडी अंगूरी रबडी वस वन अफ दे मोस्त अमेजिग थिंग वी आद देग so here it is हमने enjoy किया अपन डिनर और ये थे spring rolls जो मैंने कहा कि चाइनीस प्लैटर में आते हैं alhamdulillah alhamdulillah we had a great whole day mashallah it was amazing mashallah especially watching the sunset from the dunes तो बस अपना डिनर कर लिये थे हमने और लास्ट में आने वाली थी अपनी चाई तो हम चाई कैसे बोल सकते हैं बिकनर वाला का तो हमने साथ में चाई ले ली और खाना पीना खाए और बस चल पड़े अपने घर तो थैंक यू सो मुझ फो वाचिंग वाचिंग मैं व्लोग अगर आपको और ऐसे व्लोग देखने है तो प्लीज मेरी चैनल को सब्स्क्राइब करने ना पूरिए हैं और भी इंग वादू होम बैक मैं ले दीवूँ व्दा आप सभी से अंचिल दैं महासलामा